Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr priyanka yadav और आज हम बात करने वाले हैं यदि husband और wife दोनों का ब्लड ग्रुप सेम होगा तो क्या होगा। पहले से हम सुनते आ रहे हैं कि यदि husband और wife दोनों का ब्लड ग्रुप सेम होगा तो pregnancy प्लान करने में दिक्कत आएगी। जनरली husband और wife दोनों का ब्लड ग्रुप सेम हो तो शादी भी नहीं करनी चाहिए, ऐसा लोग बोलते हैं। या फिर बच्चा आ जाता है तो बच्चे में भी दिक्कत होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। रिपीटेड अबॉर्शन के केसेस बढ़ जाते हैं यदि husband और wife दोनों का ब्लड ग्रुप सेम हो तो। तो ये बात बहुत ज़्यादा मुझे क्वेश्चन आ रहे थे, बहुत ज़्यादा लोग ये बात पूछ रहे थे कि मेरा और मेरा husband का ब्लड ग्रुप सेम है तो क्या उसके चलते मेरी pregnancy नहीं रुक रही है, तो क्या उसके चलते कोई दिक्कत आ रही है। तो आज इस वीडियो में हम आपके सारे क्वेश्चन के आंसर देने वाले हैं फ्रेंड, आखिरी तक जुड़े रहिएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ब्लड ग्रुप के बारे में। ब्लड ग्रुप जनरली चार तरह के होते हैं, A, B, A B and O, और दूसरा फैक्टर होता है उसका आर एच फैक्टर। यदि आपके अंदर आर एच एंटीजन है तो आप आर एच पॉजिटिव है, और यदि आर एच एंटीजन नहीं है तो नेगेटिव है। यानी कि ब्लड ग्रुप इस तरह से बनते हैं, A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive, A B negative and O positive, O negative. तो अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि यदि आपकी शादी यहाँ पर आप ही के जैसे ब्लड ग्रुप वाले लोग से होती, यानी कि दोनों का ब्लड ग्रुप सेम है, तो क्या दिक्कत आएगी। तो यहाँ पे दिक्कत कोई नहीं आएगी, वो एक अच्छी बात है। यदि दोनों का ब्लड ग्रुप सेम है तो होने वाले बच्चे में किसी भी तरह की दिक्कत होने के चांसेस कम हो जाते हैं। जी हाँ, ये सच है। जो आपने अफवाह सुनी थी कि यदि दोनों का ब्लड ग्रुप सेम हो तो pregnancy रुकने में दिक्कत आती है, होने वाले बच्चे में दिक्कत आते हैं, एबॉर्शन के रेट बढ़ जाते हैं, वो चीज़ गलत है। उससे उल्टा दूसरा ये है कि यदि wife का ब्लड ग्रुप ओ है और husband का ब्लड ग्रुप ए है, बी है या ए बी है, तो बच्चे में ए बी वो इनकम्पेटिबिलिटी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब उससे क्या होता है, बच्चा बाहर आते ही उसको पीलिया होने का यानी कि जॉन्डिस होने का रेट बढ़ जाता है। बच्चे को यदि जन्म के साथ ही पीलिया होगा, जॉन्डिस होगा, तो उसको वहाँ पे फोटोथेरेपी देने की भी ज़रूरत पड़ सकती है। इसी तरह से यदि वहाँ पर दूसरी दिक्कत ये आती है कि husband का जो ब्लड ग्रुप है वो पॉजिटिव है और wife का ब्लड ग्रुप है वो नेगेटिव है, इन दोनों की शादी हो तो क्या होगा, तो वहाँ पे होने वाले बच्चे में आर एच इनकम्पेटिबिलिटी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यानी कि यदि आप यानी कि wife नेगेटिव ब्लड ग्रुप वाले हैं और उनको pregnancy रुकती है तो उनको वहाँ पे एंटी डी इंजेक्शन देना पड़ता है, और जैसे ही बच्चे का जन्म होता है उसका ब्लड ग्रुप वहाँ पे जांच किया जाएगा। यदि बच्चा पॉजिटिव आता है, यानी कि माता नेगेटिव ब्लड ग्रुप वाली है और बच्चा पॉजिटिव ब्लड ग्रुप वाला है, तो वहाँ पे माता को फिर से एंटी डी का इंजेक्शन देना पड़ता है।
और यहाँ पर यदि दोनों नेगेटिव होते तो वो इंजेक्शन देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसी तरह से यदि अबॉर्शन भी होता है, नेगेटिव ब्लड ग्रुप वाली माता का यदि अबॉर्शन होता है तो भी उसको एंटीडी का इंजेक्शन देना पड़ता है। तो यहाँ पर यदि आप दोनों का ब्लड ग्रुप सेम है तो वहाँ पे प्रेगनेंसी प्लानिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्रेगनेंसी ना रुक रही हो आपका तो वो रीज़न नहीं है। दूसरे बहुत सारे रीज़न होते हैं जो आप हमारे दूसरे वीडियोस में देख ही रहे हैं। तो दूसरे यदि रीज़न है उसके चलते नहीं रुक रही है प्रेगनेंसी तो वो बात अलग है, लेकिन ब्लड ग्रुप सेम होना या डिफरेंट होना उसका प्रेगनेंसी रुकने से कोई ताल्लुक नहीं है। प्रेगनेंसी प्लानिंग में वो कोई भी अवरोध नहीं करता है। इसमें से भी आपको कुछ अभी दिमाग में क्वेश्चन आ रहे हैं या कुछ क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं। या फिर आपकी प्रेगनेंसी रुकने में कोई और दिक्कत आ रही है, आपके रिपोर्ट अच्छे नहीं है या हस्बैंड के रिपोर्ट अच्छे नहीं है, तो आप हमारी टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन की मदद से आप जल्दी से प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। हमारे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक कराने की सारी डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप व्हाट्सएप नंबर पर इतना ही मैसेज करना है, मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में मीथ है जिसको हमें बस्ट करना है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चले फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।